नमस्कार मैं हूँ अनामीका गिरी और आप देख रहे हैं मेरे साथ वारतायनी ग्लोबल WhatsApp users के लिए एक अच्छी खबर है दरसल Meta Company ने WhatsApp में एक नया फीचर जोड़ा है जो users को password या biometric प्रमानी करन का उप्योग करके खास चैट को खास लोगों से किये गए खास चैट को लॉक करने की अनुमती देता है इस फीचर को चैट लॉक नाम दिया गया है यह फीचर बात चीत को लॉक करने के अलावा चैट को एक अलग फोल्डर में स्टोर करेगा साथ ही यह notification में नाम और वास्ताव संदेश को भी गुप्त रखेगा आपको बता दें कि लॉक किये गए चैट को केवल प्रमानी करन के बाद ही देखा जा सकेगा WhatsApp के स्वामित्व वाली कंपनी मैटा के CEO मार्क जुकरबर्ग ने फेस्बुक पोस्ट में चैट लॉक फीचर्स लॉंच किये जाने की जानकारे खुद दी है उन्होंने लिखा है कि WhatsApp में नए लॉक चैट आपकी बादचीत को और अधिक नीजी बनाएंगे जुकरबर्ग ने एक बयान में कहा कि हम नया फीचर चैट लॉक शुरू करने के लिए उत्साही है जो यूजर्स को सुरक्षा की एक और परत के साथ सबसे अतरंग बादचीत को छिपा कर रखने की सुविधा देता है उन्होंने कहा किसी चैट को लॉक करने से वा थ्रेड इंबॉक्स से बाहर हो जाता है और उसे खुद के फोल्डर के पीछे रख देता है जिसे केवल डिवाइस पासवर्ड या फिंगरप्रिंट की तरह बायो मेट्रिक से देखा जा सकता है या नोटिफिकेशन में भी स्वचालित रूप से उस चैट की सामगरी को छिपा देता है इस फीचर की जरूरत के बारे में मार्ट ने कहा कि या सुविधा उन लोगों के लिए उप्योगी होगी जिनके पास समय समय पर अपने फोन को परिवार के किसी न किसी सदस्य के सां या उन शणों में जब आपको अपना फोन किसी और को देना होता है और ऐसे समय में कोई विशेस मैसेज आ जाए अगर चैट लॉक है तो इसकी निज़ता बरकरार रहेगी या फीचर एंडॉइड और आई ओएस दोनों फोन पर बिलेगा अगर आपका फोन किसी के हाथ लग गया तब भी वाट्सब पर लॉक किये गए चैट की गोपनियता बनी रहेगी अब आप निश्यंत रह सकते हैं यानि कोई व्यक्ति उससे देख नहीं सकेगा आपको बता दें कि वाट्सब में पहले ही सुरक्षा और गोपनियता को लेक सबसे पहले आपको वाट्सब पर किसी चैट पर टैप करना होगा इसके बाद चैट लॉक का विकल्प आपको मिलेगा जिस विकल्प पर क्लिक करके आप इस फीचर्स को एक्टिव कर सकते हैं बने रहे हमारे साथ और देखते रहें वारताइन ग्लोबल धन्यवाद झाल